Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Umre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। ये मान के चलिए पूरे यूट्यूब के अंदर एकमात्र ऐसा चैनल जो प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन बिल्कुल फ्री, कोई चार्जेस आपसे लिया नहीं जाता है सर। और इसमें अगर आपको सेगमेंट्स बताऊं मैं तो सर <coughs> सारी चीज सुनिएगा, टॉपिक वाइज पूरे ए टू जेड, साथ ही साथ ncert solutions, MIQs, MCQs, one shot crash course, daily practice paper, PYQs, e books, E notes, और क्या चाहिए। साथ ही साथ आपको पता है Magnet Brains का एक हिंदी मीडियम चैनल भी है जो भी आपका CBSE बोर्ड प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वो MP boards, UP boards, Bihar board और राजस्थान बोर्ड को भी कवर करते हुए चलते हैं। सब कुछ आपको भी दिया जाता है बहुत शानदार तरीके से। कहां तक पहुंच गई थी अपनी गाड़ी? कहा था ना सेम टीम सेम जगह मिलने वाले हैं। सर जी, सर फराडेज खत्म कर लिए थे, अब आप पांच पढ़ाने वाले थे conductance in electrolytic solution. Sir आज अपन आ गए हैं conductance पे। करंट, कौन से ऐसे सब्सटेंस है आपके पास जो कंडक्शन कर लेते हैं और कौन से ऐसे सब्सटेंस है जो कंडक्शन नहीं कर पाते, जिनसे करंट पास नहीं हो पाता, ऐसा कुछ बताइए, ये कुछ समझाइए। मैंने कहा ठीक है समझा देंगे, सबको समझाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर प्रॉब्लम आए तो बताओ। तो आज देखेंगे अपन conductance, आज अपन देखेंगे sir ji conductance in electrolytic solution. बिल्कुल क्या देखेंगे? Conductance in electrolytic solution, जो कि होने वाला है बहुत शानदार, जो कि होने वाला है बहुत शानदार, एक तरफा, मतलब मान के चलिए मजा आएगा। क्या आएगा सर जी? मजा आएगा, और वो भी एक तरफा मजा आने वाला है, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। तो conductance in electrolytic solution, बिल्कुल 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 मान के चलिए। अब बताइए आप क्या करा जाए, क्या करा जाए, क्या ना करा जाए, कैसी मुश्किल है। जल्दी जल्दी जल्दी, conductance in electrolytic solution हो जाएगा सर, हो जाएगा बिल्कुल। करें चालू? यस। चलिए ये देखिए सर, सबसे पहली बात अगर मैं आपसे बोलूं तो सबसे पहले आपका कौन कौन से सब्सटेंस आपके पास होते हैं। सर आपके पास तीन तरीके के सब्सटेंस होते हैं। एक होते हैं कंडक्टर्स, ये आप जानते हो, एक होते हैं सेमीकंडक्टर्स, ये भी आप जानते हो, और एक होते हैं इंसुलेटर्स, जो भी आप जानते हो। जिन तीनों के बारे में आपको पता है कि सर कंडक्टर्स जो होते हैं ये आसानी से इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होती, पक्का।
भरोसा नहीं है तो आप सुनो, बाकायदा आप एक काम करो, जैसे जो आपके वो सॉकेट होता है, आप एक कील लेके जाइए, नेल लेके जाइए, उसमें ऐसा फंसा के देखिए, बटन चालू करिए, आपको पता चल जाएगा, आपके बाल खड़े हो जाएंगे कि ये कंडक्टर्स होते हैं, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं होती। करना मत भाई, ऐसा करना मत, बिल्कुल कंडक्टर्स होते हैं, इनको कोई दिक्कत की बात नहीं होती। मेटल्स अधिकतर इसके अंदर आते हैं, मेटल्स आते हैं जिनको अपन मेटालिक कंडक्टर्स कहते हैं, और साथ ही साथ इलेक्ट्रोलाइट्स भी आते हैं जिनको इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स के नाम से अपन जानते हैं। तो कंडक्टर्स के अंदर ये सारी चीजें अपन को देखने को मिलती हैं। आगे देखेंगे, आगे भी देखेंगे, तो आगे बात करते हैं अपन सेमीकंडक्टर्स की। किसकी बात करते हैं सर जी? सेमीकंडक्टर्स की। सेमीकंडक्टर्स क्या होते हैं? तो सर सेमीकंडक्टर्स क्या होते हैं कि जो कंडक्शन तो कर सकते हैं, लेकिन कुछ टेम्परेचर के बाद, जब हायर टेम्परेचर पे जाते हैं तब ये कंडक्शंस कर पाते हैं, नहीं तो लोअर टेम्परेचर पर ये कंडक्शंस बिल्कुल भी नहीं कर सकते। आप सब जानते हो इनके बारे में, सेमीकंडक्टर के बारे में आप सब जानते हो कि लोअर टेम्परेचर पे ये कंडक्शंस नहीं कर पाते, लेकिन हायर टेम्परेचर पे ये कंडक्शंस कर लेते हैं। लास्ट, लास्ट आपका दोस्त कौन? इंसुलेटर। कौन सर? इंसुलेटर। ये कर पाता है क्या? नहीं सर। इंसुलेटर्स में आप ये मान के चलिए कभी भी करंट पास नहीं होता। प्लास्टिक ले लीजिए, प्लास्टिक ये पेन ले लीजिए, इसके थ्रू कभी नहीं, इसको मैं अगर सॉकेट में डालूं और बटन चालू करूं मेरे बाल खड़े नहीं होंगे, बिंदास है, ये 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 ऐसा करते रहूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपने देखा होगा हमेशा बोला जाता है कि जब भी कोई आप इलेक्ट्रिसिटी का काम करते हो तो आप नीचे स्लीपर्स जरूर पहनिए, क्योंकि स्लीपर्स होती है रबड़, रबड़ मतलब इंसुलेटर्स, तो उसमें करंट के चांसेस बिल्कुल नहीं होते। इसलिए बोला जाता है कि अगर गलती से आपको शॉक लगता भी है तो अगर आप अर्थ के कॉन्टैक्ट में नहीं होंगे तो आसानी से आप बच जाएंगे, कोई शॉक आपको नहीं लग पाएगा, क्योंकि बीच में क्या है, इंसुलेशन का काम कर रही है कौन, वो स्लीपर्स आपके और अर्थ के बीच में गैप क्रिएट कर रही है रबड़ का, और वो रबड़ जो होता है वो उसको करंट को पास नहीं होने देगी, तो आपको शॉक बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है, ये बात मान के चलिए। तो इंसुलेटर्स के थ्रू करंट पास नहीं हो सकता, सेमीकंडक्टर्स के थ्रू लोअर टेम्परेचर पे नहीं लेकिन हायर टेम्परेचर पे हो जाता है, और कंडक्टर के थ्रू तो आसानी से करंट पास हो सकता है। और कंडक्टर्स में दो तरीके के हैं जो अपन को देखने हैं, पहला मेटालिक और आयनिक कंडक्टर्स, और दूसरा होता है इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर। चमका के नहीं चमका, जल्दी बताओ, चमका के नहीं चमका, जल्दी बताओ। मेरे हिसाब से तो चमक गया होगा बिल्कुल शानदार तरीके से, कोई दिक्कत तो नहीं है यहां तक। एक तरफा, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हो गया, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलो चलिए चलिए चलिए, स्क्रीनशॉट हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है? डन, बिल्कुल। मैंने कहा ही था सर, टेंशन की बात मत लेना, अपन करवा देंगे, बढ़िया करवा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे देखो, ये देखिए सर, कर लिया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, डन, ठीक है। चलो हाँ, कंडक्टर्स पे बात करने वाले हैं सर। सबसे पहले कंडक्टर्स देखो, substance that allow the electric current to pass through the them are called conductors. Simple सी बात है सर, मैं एक मेटालिक वायर की बात करता हूं, इस वायर के थ्रू करंट पास हो सकता है। ये जो मेटालिक वायर है, मतलब मान लो कॉपर का वायर था, किसका वायर था? कॉपर का वायर। अब कॉपर क्या करता है, अपने थ्रू इसको पास होने देता है, करंट को पास होने देता है, इसीलिए अपन कहते हैं कि कॉपर वायर जो होता है वो क्या होता है, कंडक्टर्स होता है। किसकी तरह काम करते हैं? कंडक्टर्स की तरह। किसकी तरह? कंडक्टर्स। ये देखिए वायर दिख रहा है, ये वायर के तरीके से शो करा जा रहा है, ये देखिए वायर्स के तरीके से। इन सबको अपन क्या नाम देते हैं? कंडक्टर्स। सबसे बढ़िया कंडक्टर्स के अगर मामले में आए तो अपन सबसे पहला जो नाम आता है वो अपना आता है मेटल्स का। सारे मेटल्स लगभग आपके कंडक्टर्स होते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बढ़िया बढ़िया कंडक्टर्स सुने, जैसे कि आपने सिल्वर सुना होगा, आपने कॉपर सुना होगा, आपने आयरन सुना होगा, ये सब एक से बढ़कर एक कंडक्टर्स है सर, एकदम धुआंधार कंडक्टर्स है। इसमें तो मेरे को लगता कोई दिक्कत की बात आपको होनी चाहिए, बिल्कुल बेसिक सी चीज है जो आपको इसमें पता होना चाहिए बिल्कुल। अब देखिए यहां पर मेटालिक और इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टर्स, ठीक है, अब सुनिएगा जरा ध्यान से। Flow of electric current is due to the flow of free electrons in the metallic lattice. आप जानते हैं कि अगर मेरे पास एक कॉपर का वायर दे दिया जाए, ये मान लीजिए मेरे पास कॉपर का वायर है, क्या है मेरे पास? कॉपर का वायर है। तो इस कॉपर के वायर के अंदर क्या होते हैं सर जी? इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्या होते हैं सर जी? Free electrons. क्या होते हैं? Free electrons. और यही फ्री इलेक्ट्रॉन्स यहां पर क्या करने का काम करते हैं? फ्लो। और जब ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करने का काम करते हैं तब जाके यहां पर अपन को क्या देखने को मिलता है? करंट। क्या देखने को मिलता है? करंट। पूरे मेटल के अंदर ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और यही मूवमेंट दिखाते हैं जो कि अपन अपन ऊपर की तरफ अभी बात कर रहे थे। ये देखिए पूरे मेटल लैटिस के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। तो flow of electric current is due to flow of free electrons in the metallic lattice, metallic lattice. अब सुनिएगा, Flow of electricity takes place without the decomposition of the substance. सबसे पहली बात, ऐसा कभी हुआ है कि आपने वायर लगाया हो और वायर एकदम पिघल गया हो, उसके बाद करंट पैदा हो रहा है? ऐसा तो नहीं होता ना। आपने थोड़ी देर सर्किट चलाया, फिर आप निकाल के देखते हो तो वायर रहता है ना कि नहीं रहता है। तो मेटल के साथ यही प्रॉपर्टी होती है। मेटेलिक कंडक्टर में यही चीज होती है कि वहां पर कोई डिकम्पोजिशन नहीं होता, मेटल टूटता नहीं है, मेटल घुलता नहीं है, मेटल को कुछ भी नहीं होता। मेटल कहता भाई टेंशन नहीं लेने का रे, मेरे थ्रू करंट जाएगा, मेरे को फर्क भी नहीं पड़ेगा। तो ये होते हैं अपने कौन, मेटल्स। तो मेटल्स को कोई भी फर्क नहीं पड़ता। Flow of electricity takes place without decomposition of the substance, मतलब मेटल में कोई डिकम्पोजिशन नहीं होता जब उसके अंदर क्या होता है, करंट फ्लो करता है। लेकिन हम जानते हैं कि अगर ज्यादा हाई टेम्परेचर पे आप करंट फ्लो करते हो तो फिर मेटल की कंडक्टिविटी कम हो जाती है। और ये इसलिए होती है क्योंकि अपन जानते हैं कि उसके अंदर एक फैक्टर आ जाता है जिसका नाम है रेजिस्टेंस, जो बढ़ जाता है। ठीक है, तो ये बात याद रखनी है, conduction decreases with the increase in temperature. तो मेटल के अंदर ये बात तो चलती है कि मेटल की कंडक्टिविटी प्रॉपर्टी, मेटल की करंट कैपेसिटी प्रॉपर्टी कम हो जाती है अगर आपने टेम्परेचर को बढ़ा दिया तो। क्या बढ़ा दिया? अगर आपने टेम्परेचर को बढ़ा दिया तो। बिल्कुल जल्दी तीनों पॉइंट को स्क्रीनशॉट लेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है तीनों, जल्दी। मेटल की कंडक्शन प्रॉपर्टी डिक्रीज हो जाएगी अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो। बिल्कुल ये तीन पॉइंट पे बिल्कुल कुछ मत कहना, कुछ ना कहो। जल्दी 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 इन तीन पॉइंट्स पे ध्यान रखना है आप सभी को, बिल्कुल तरीके से ध्यान रखना है इन तीनों पॉइंट्स पे, कुछ भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। हो गया? Conduction decreases with the increase in temperature, with the increase in temperature, पक्का डन। चमकाना इतना तो इतना क्लियर है कि नहीं? ये देखो, ये देखिए, ये मेटालिक एटम्स है और इसके बीच में ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। कौन? ये वाले। ये देखो, ये तो मेटालिक एटम्स है, ये एटम्स हो गए, और ये जो बीच बीच में दिख रहे हैं ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है जो मूव करते रहते हैं, कहीं भी कूदा कादी मचा रहे हैं, ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। ये देखो, ये यहां कूद रहा है, ये यहां कूद रहा है, ये यहां कूद रहा है, फिर ये देखो ये कूदा, ये देखिए इस तरीके से ये कूदा कादी करता फिरता रहता है ये। तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि मेटल्स के अंदर पाए जाते हैं। जल्दी आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं, ठीक है। ये देखो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स क्या होता है अब इसको समझना। सर क्या होता है इसमें, सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रिसिटी होती है सर सॉल्यूशन के अंदर, सॉरी इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। जब भी कभी हमने एक सॉल्यूशन लिया, मान लो कोई भी सॉल्यूशन है, अगर हमने वो सॉल्यूशन ले लिया किसका सर जी, केसीएल का। केसीएल बोले तो नमक नमक नमक, NaCl KCl नमक नमक नमक, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर ये ले लिया तो ये जैसे ही सॉल्यूशन के अंदर जाएगा तो ये क्या बना लेगा, K plus Cl minus, K plus Cl minus, यही बना लेगा कि नहीं बना लेगा। अब ये क्या है, ये आयंस कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं भैया, आयंस कहलाते हैं। ये पॉजिटिव आयन, ये नेगेटिव आयन, ये पॉजिटिव आयन और ये नेगेटिव आयन, दिख रहे हैं, ये कहलाते हैं आयंस। और इन आयंस के वजह से भी कंडक्शन होता है सर जी सॉल्यूशन, इसके वजह से भी कंडक्शन होता है, इसीलिए इसको कहा जाता है इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स, क्योंकि केसीएल एक इलेक्ट्रोलाइट है। तो सर इलेक्ट्रोलाइट जैसे ही पानी में जाता है तो वो अपने आयंस में टूट जाता है और यही आयंस रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, करंट के लिए, कंडक्शन के लिए। इसीलिए इसको कहते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स, जो कि आपका करंट कैरिंग होता है। पढ़िए, allow the electricity to pass through them in their molten state. Molten कल बताया था मैंने जब Electrolytic Solution पढ़ा रहे थे। मॉल्टन मतलब या तो पिघला हुआ और एक्वस मतलब या तो घुला हुआ, और in the form of their aqueous solution. या तो आप पिघला लो तो भी आयंस बन जाएँगे, या तो आप घोल दो तो भी आयंस बन जाएँगे। और एक बार आयंस बन गए तो फिर टिकर टिकर करंट होगा, शॉक लग जाएगा सर, शॉक लग जाएगा बिल्कुल। Flow of electric current through an electrolytic solution is due to their movement of ion. भैया इस पूरे सॉल्यूशन में करंट के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? ये ions. These ions are responsible. ये आयंस रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए? करंट के लिए इस Electrolytic Solution में ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं। हमने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मूवमेंट ऑफ आयंस, ये ठीक है सर, डन। आगे देखो, these ions are furnished by the chemical decomposition of an electrolyte. और ये आयंस कैसे बनते हैं? डिकम्पोजिशन से। जब भी इलेक्ट्रोलाइट टूटता है, जब भी इलेक्ट्रोलाइट डिकम्पोज होता है, तब जाके आपको ये आयंस मिलते हैं और ये आपका इलेक्ट्रोलाइट के डिकम्पोजिशन से देखने को मिलता है। फटाफट ये था इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स। जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट हो गया, जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी। हो जाए तो बताएँगे, हो जाए तो बताएँगे, बिल्कुल बताएँगे।
हुआ? डन? पक्का? चलो ये देखिए सेमीकंडक्टर्स, कौन आ गया? Semiconductors. Substance whose conductivity lies between insulators and conductors are called as semiconductors. दोनों के बीच में होता है, दोनों के बीच में मतलब कंडक्टर्स जो एकदम एक्सट्रीम लेवल पे करंट पास करता है उसको कंडक्टर कहते हैं, जो नहीं कर पाता उसको क्या कहते हैं अपन? इंसुलेटर। दोनों के बीच में आता है भाई, ये बीच वाला है। कौन है ये? बीच वाला, ठीक है। These substance do not conductor electricity at normal temperature, यही कहा था नॉर्मल। जैसे मैं अभी यहां पर पढ़ा रहा हूं ना, बढ़िया बिंदास मजे में आप लोग पढ़ रहे हो घर पे मजे में, इस टाइम पे सेमीकंडक्टर करंट पास नहीं करेगा, ये करेगा हायर टेम्परेचर पे। देखिए, but when heated to higher temperature they becomes conductor, they becomes conductor. Higher temperature पे ये कंडक्टर का काम करेगा, लेकिन लोअर टेम्परेचर पे नहीं करता, ठीक है। एग्जाम्पल सिलिकॉन एंड जर्मेनियम, ये दो बढ़िया से आपके सेमीकंडक्टर्स सर, सबसे काम के सेमीकंडक्टर्स। और मैं तो आपको खुद कहता हूं, इस बार आपकी जो लास्ट यूनिट रहेगी फिजिक्स में, लास्ट यूनिट रहेगी फिजिक्स में, उसका नाम भी सेमीकंडक्टर होगा। वहां आप पढ़ोगे बढ़िया बिंदास, टेंशन क्यों ले रहे हो भाई, वहां आप एक तरफा पढ़ोगे और मजा भी आता रहेगा आपको, टेंशन की बात नहीं लेना है बिल्कुल। मैं हूं ना, काम हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, एक तरफा काम हो जाएगा बिल्कुल, एक नंबर। कोई दिक्कत तो नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं, जल्दी बोलो जल्दी, पक्का डन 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 डन, जल्दी। तो भैया लास्ट यूनिट फिजिक्स में मिलेगी आपको सेमीकंडक्टर, जिसमें आपको ये बहुत पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो सेमीकंडक्टर क्या होते हैं भैया? कंडक्टर्स और इंसुलेटर के बीच वाले। लोअर टेम्परेचर पे काम नहीं करता, हायर टेम्परेचर पे काम करता है, इससे ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। चलिए अब आते हैं इंसुलेटर्स, अब आते हैं इंसुलेटर्स, इसके बारे में देखना है कि इंसुलेटर्स क्या होते हैं। तो सर इंसुलेटर्स जो कि करंट पास नहीं करते, देखो ना, दिख रहा होगा, ये देखिए, ये वुड देखा है कभी? कभी किसी को शौक लग जाता तो कहते हैं भैया हाथ से मत छुड़ाना, ज्यादा भरत मिलाप मत करना, नहीं तो आप भी चिपक जाओगे इसके साथ। बढ़िया मिले तुम्हारा रंग और सब एक साथ हो जाओगे, इसलिए डंडा उठाना और जम के बजा के देना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हाथ से करंट लग रहा हो बेचारे के सर पे बजा दो तुम, जहां से करंट लग रहा है वहीं से बजाना, नहीं तो तुम अपनी पर्सनल रंजिश निकाल दो। हाँ उस दिन बहुत बोल रहा था है ना, चला गया था किसी के साथ घूमने अकेले अकेले, तो वही सर पे मत मार देना भाई, हाथ पे मार के छुड़ाना है, ठीक है। तो substance that do not allow the electric current to pass through them, उसको कहते हैं अपन वुड या फिर रबर्स, जिसका नाम होता है इंसुलेटर्स। इंसुलेटर कभी भी करंट को पास अपने थ्रू नहीं करने देते।
तो मैंने आपको तीन चीजें पढ़ाई। पहला मैंने पढ़ाया कंडक्टर, फिर मैंने आपको पढ़ाया सेमीकंडक्टर, और फिर मैंने आपको पढ़ाया इंसुलेटर, जिसमें ये तो करंट को पास करता है, कोई दिक्कत नहीं, ये लो टेम्परेचर पे नहीं करता है, हाई टेम्परेचर पे करंट को पास करता है, और ये तो कभी नहीं करता है। और कंडक्टर के अंदर दो होते हैं, एक तो मेटालिक मतलब मेटल्स वगैरह, और एक आपके इलेक्ट्रोलाइट्स जो टूटने के बाद आयंस दे देते हैं और आयंस कंडक्टर्स करवा, आयन कंडक्शन करवा लेते हैं। और मेटल के अंदर तो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसके वजह से अपन को कंडक्शन देखने को मिलता है। बिल्कुल जल्दी नोट डाउन करिए, फटाफट जल्दी नोट डाउन करेंगे सर। सर ये पूरा बेस बन रहा है, विसात बिछाते हुए जा रहे हैं, तभी तो आगे धमाका होने वाला है। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं फटाफट। चलिए कर लिया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, बढ़े आगे एक तरफा। चलिए देखते हैं हम सर इलेक्ट्रोलाइट, अभी अपनी बात हुई थी सर जी, क्या होता है बेसिकली इलेक्ट्रोलाइट दो टाइप के होते हैं। जल्दी बताओ पब्लिक क्या बोलती है पब्लिक, कितने टाइप के इलेक्ट्रोलाइट होते हैं सर? दो टाइप, तीन टाइप, चार टाइप। सर जी आपने तो हमें पहले पढ़ाया था दो ही टाइप के होते हैं। मैंने कहा अच्छा पढ़ाया था क्या? हाँ सर, अपन ने ये देखा था इक्विलिब्रियम में क्लास इलेवेंथ में इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट जो होता है, मैं इलेक्ट्रोटाइप कह रहा था। इलेक्ट्रोलाइट दो टाइप के होते हैं, एक होता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है ठीक है डन, और एक होता है आपका वीक इलेक्ट्रोलाइट। अब बात आती है कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता क्या है। मैंने कहा ठीक है, पहले तो एक काम करते हैं, दोनों टाइप लिख लेते हैं। एक हो गया भैया इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, दूसरा होता है अपना वीक इलेक्ट्रोलाइट, वीक इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है सर। एक हो गया स्ट्रॉन्ग और एक हो गया वीक। आप सुनना, एक लाइन में खत्म करूंगा सर, जो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाए, जो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाए उसको अपन कहेंगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, और जो कंप्लीटली डिसोसिएट ना हो, जो कंप्लीटली डिसोसिएट ना हो उसको अपन कहते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट। मतलब जैसे मान लो आपने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट थोड़ा सा डाला और पूरा टूट गया, हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन हो गया, जो भी 100% टूट जाता है उसको अपन कहते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, और जो 100% नहीं टूटता, मान लो आपका टूटा 30%, आपका टूटा 40%, तो इसको अपन क्या कहते हैं सर जी? वीक इलेक्ट्रोलाइट। क्या कहते हैं? वीक। वीक पूरा नहीं टूटता और स्ट्रॉन्ग वाला पूरा टूट जाता है। अब सर 100% टूटेगा तो नंबर ऑफ आयंस भी तो ज्यादा होंगे, और आयन ज्यादा होंगे तो कंडक्शन भी तो ज्यादा होगा, इसीलिए स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ज्यादा कंडक्शन, कंडक्शन करता है और वीक इलेक्ट्रोलाइट उतना कंडक्शन नहीं करता, क्योंकि उसमें आयंस कैसे होते हैं? कम होते हैं सर, कम होते हैं sir. Strong electrolyte dissociate almost completely into their ions in the solution. Example, sir इनकी तो बात ही अलग है, HCl, NaOH, KCl, etcetera, ये सब इसके अंदर आते हैं। फिर आगे बात करें, आगे बात करें अपन वीक इलेक्ट्रोलाइट की, तो वीक इलेक्ट्रोलाइट जो होता है वो small portion of the molecule are ionized, पूरा नहीं होता, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत टूटता है पानी में जाके, जैसे कि HCN, ZnCl2, NH4OH, etcetera. तो ये जो होता है ये वीक इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, और ये क्या होते हैं अपने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। कैसे होते हैं? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, और ये क्या होते हैं अपने वीक इलेक्ट्रोलाइट। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम हो तो बता दो भाई, हो तो बता दो भैया, जल्दी जल्दी जल्दी। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट और वीक इलेक्ट्रोलाइट हो तो प्रॉब्लम बता दो भैया, जल्दी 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 जल्दी। कोई भी प्रॉब्लम हो तो बता दो, फटाफट बताना और प्रॉब्लम, फिर अपन देखते हैं प्रॉब्लम का समाधान क्या है। ठीक है, डन, समझ में आया ये तो इलेक्ट्रोलाइट, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट और वीक इलेक्ट्रोलाइट, इजी कंसेप्ट था बिल्कुल। चलो चलो ठीक है, स्क्रीनशॉट लो जल्दी, लिया स्क्रीनशॉट लेते चला करो भाई। ये देखिए, अब मैं आपको दिखाता हूं, ये पहले वाले स्ट्रक्चर में देखो, इसमें डाला हुआ है इथेनॉल। क्या डाला हुआ है इसमें? इथेनॉल। अब इथेनॉल जो होता है ना वो पानी में नहीं टूटता, पानी में टूटेगा नहीं तो भैया इसमें आयंस भी नहीं होंगे, और अगर आयंस नहीं होंगे तो कोई कंडक्शन नहीं होगा, ना करंट पास होगा, और करंट पास नहीं होगा तो भैया बल्ब ग्लो भी नहीं करेगा। तो यहां पे जो बल्ब है वो आपका ग्लो भी नहीं कर रहा है। अब दूसरे वाले केस में जाइए, केसीएल। भाई केसीएल का मतलब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट तो भैया आयंस भर भर के होंगे, और आयंस अगर भर भर के होंगे तो बराबर कंडक्शन होगा। देखिए बल्ब ग्लो कर रहा है, ओहो हाँ, इधर आ जाओ, इधर है एसिटिक एसिड, ये लेकिन ये होता है वीक इलेक्ट्रोलाइट। क्या होता है? वीक इलेक्ट्रोलाइट। तो आयंस तो होंगे लेकिन उतने ज्यादा नहीं होंगे जितने इसमें होंगे। और आयन से करंट आता है, कम आयन से इसलिए करंट दिक्कत थोड़ा कम होगा। तो देखिए बल्ब उतना ग्लो नहीं कर रहा है। सबसे ज्यादा ग्लो किसमें कर रहा है? इसमें, क्योंकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट था, नंबर ऑफ आयंस भर के हैं। इसमें कम ग्लो कर रहा है क्योंकि इसमें कैसा है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो नंबर ऑफ आयंस कम है। इसमें तो भैया इलेक्ट्रोलाइट ही नहीं है, इथेनॉल टूटता ही नहीं है, तो नो आयंस, नो आयंस मतलब no current, no bulb glow, no glow. तो इधर तो बल्ब एकदम खालू खालू, अंधेरे में रहो भैया, क्या कर सकते हैं अपन। तो ये तीन एग्जांपल आपको पता होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग वाले में सबसे ज्यादा, वीक वाले में कम, और जिसमें अगर है ही नहीं इलेक्ट्रोलाइट तो उसमें तो कुछ भी नहीं। आ जाओ, ability of the electrolyte to conduct electric current. ये जो इलेक्ट्रोलाइट करंट को कंडक्ट करने की एबिलिटी है इसको कहा जाता है कंडक्टिविटी या conductance. इसको अपन क्या कहते हैं? या तो conductance या तो कंडक्टिविटी, या तो conductance या तो कंडक्टिविटी। जल्दी देखो, या तो conductance या तो कंडक्टिविटी, जल्दी देखो, जल्दी देख लीजिए। या तो इसको कहेंगे conductance या तो कंडक्टिविटी, जल्दी देखिए, जल्दी फटाफट देखेंगे जल्दी। या तो कहेंगे इसको conductance या तो फिर कंडक्टिविटी, जल्दी देखिए फटाफट, कोई प्रॉब्लम तो नहीं। और जैसे अपन ने पढ़ा है कि हमारे मेटल्स एक लॉ को फॉलो करते हैं, उस लॉ को कहा जाता है ओम्स लॉ, वैसे ही इलेक्ट्रोलाइट्स भी फॉलो करते हैं। Just like metallic conductors, electrolytic solution also obey Ohm's law. मतलब आप समझ जाओ, मेटल्स तो फॉलो करते ही थे ओम्स लॉ को, अब भैया इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स भी फॉलो करते हैं। हमने कहा अच्छी बात है भाई, भेदभाव नहीं रखना है अपन को। क्या नहीं रखना है? भेदभाव बिल्कुल भी नहीं रखना है। अगर सब फॉलो कर रहा है तो करवाओ भैया, किसी को नहीं छोड़ेंगे, किसी को नहीं छोड़ेंगे भाई, किसी को नहीं छोड़ेंगे, सबसे फॉलो करवाएंगे। हमने कहा ठीक है सर, तो फॉलो करवा लेते हैं सबसे, आ जाओ। चलो, तो सबसे पहले बात ओम्स लॉ पे। कहोगे सर कहां फिजिक्स में घुस गए हो आप, ओम्स लॉ फिजिक्स का है। मैंने कहा है तो क्या हुआ, ठीक है अपन सब पढ़ा देंगे, ठीक है अपने में है तो भैया क्या करें, इतनी देर के लिए थोड़ी प्रतीक सर को बुलाएंगे, नहीं तो बोलेंगे अरे यार सर कहां परेशान कर रहे हो, तो आप ही पढ़ा दो। मैंने कहा ठीक है। Ohm's law is V is directly proportional to I, तो V equals to I R, यही होता है, जिसमें ये जो R है इस R को अपन कहते हैं रेजिस्टेंस, इस R को अपन क्या कहते हैं, रेजिस्टेंस, कोई दिक्कत की बात नहीं। इसी को कहा जाता है V equals to I R, जिसको अपन कहते हैं रेजिस्टेंस।
बिल्कुल V equals to I R, ये ठीक है। आर को क्या कहा जाता है? रेजिस्टेंस। और बेसिकली आप एक तरीके से देखा जाओ तो ये है रुकावट, रुकावट करंट को फ्लो करने के लिए रुकावट का काम करती है ये, ठीक है। करंट को फ्लो ना होने देने में रुकावट का काम कौन करता है? रेजिस्टेंस। और अगर अपन रेजिस्टेंस की यूनिट की बात करें, अगर रेजिस्टेंस की यूनिट की बात करें तो वो होती है ओम और उसको डिनोट किया जाता है एस से। रेजिस्टेंस की यूनिट होती है ओम और उसको डिनोट किया जाता है एस से। बिल्कुल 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 ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है यहां तक, ठीक है। उसके बाद रेजिस्टेंस दो फैक्टर पे डिपेंड करता है, यह भी आपने पढ़ा हुआ है। रेजिस्टेंस दो फैक्टर पे डिपेंड करता है, पहला लेंथ और B area of cross section. क्या sir? Area of cross section. <clears throat> अगर मैं बात करूं तो R is directly proportional to L, ये पहला पॉइंट है। रेजिस्टेंस जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके? लेंथ के। और यहीं पर second point, resistance is inversely proportional to area of cross section. मतलब एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है और लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। ये अपन टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। और अगर मैं दोनों इक्वेशन से लिखूं फ्रॉम वन एंड टू, तो R is directly proportional to L by A, R is directly proportional to L by A. क्या सर? L by A. और अब जब मैं इसको लिखता हूं तो एक कांस्टेंट आता है R equals to rho L by A. ये आपका मेन है, ये आपका मेन है, ये आपका main formula R equals to rho L by A. समझ रहे हैं? R equals to rho L by A, जिसमें ये जो रो है इसको कहा जाता है रेजिस्टिविटी। क्या कहा जाता है सर जी? रेजिस्टिविटी। क्या कहा जाता है? रेजिस्टिविटी। और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस ये कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रेजिस्टिविटी और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, इस नाम से इसको जाना जाता है। बढ़िया, बिंदास तरीके से, कोई दिक्कत तो नहीं?
कोई दिक्कत तो नहीं? मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत की बात यहां पर होनी नहीं चाहिए, नहीं होनी चाहिए। जल्दी देखो फटाफट फटाफट जल्दी। क्लियर हुआ यहां तक? पक्का क्लियर हुआ? जल्दी एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी। चलिए, तो ये जो रो होता है ना, इसको अपन रेजिस्टिविटी कहते हैं और क्या कहते हैं, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। अब इसकी यूनिट पे बात कर लेते हैं। किस पे बात कर लेते हैं? इसकी यूनिट पे। चलो, आर की यूनिट तो फिक्स हो गई ना, क्या कहेंगे? ओम्स। क्या? ओम्स। अब बात करते हैं रेजिस्टिविटी। आ जाओ सर, ये भी बढ़िया है। R equals to rho L by A, ठीक है। अब इसकी अगर यूनिट निकालिए तो इसको अकेला कर लो पहले, अकेला अकेला, ये देखो दिख रहा है, इसी को अपन कहते हैं रेजिस्टिविटी। लिख लो भैया, लिख लो, लिखे जो खत तुम्हें। चलिए, रेजिस्टिविटी हो गई रो, क्या है? आर ए बाय एल। अब देखो सर, अगर मैं इसको प्यार से बोलूं तो ये क्या हो जाएगा? ओम। अच्छा, एरिया, एरिया को क्या बताओगे? मीटर स्क्वायर या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर अपॉन में लेंथ, लेंथ मतलब मीटर। तो सर ये लो ना, क्यों घबरा रहे हो, ये कैंसिल ना सर, बिल्कुल शानदार तरीके से। क्या बचा? तो रेजिस्टिविटी की यूनिट आ गई ओम मीटर। सॉरी, अच्छे से लिखेंगे सर, अच्छे से लिखेंगे भाई, अच्छे से लिखेंगे। क्या? ओम मीटर, बिल्कुल। कोई तकलीफ यहां तक? ये रेजिस्टिविटी की यूनिट है, ये रेजिस्टिविटी की यूनिट है, ठीक है। और रेजिस्टिविटी कुछ नहीं होता, एक तरीके से रेजिस्टेंस ही होता है, लेकिन भैया कब? जब एक मीटर स्क्वायर एरिया हो और वन मीटर लेंथ हो। वन मीटर क्यूब जो वॉल्यूम बनेगा, क्या बनेगा? वन मीटर क्यूब वॉल्यूम जो बनेगा, उसके अंदर का जो भी रेजिस्टेंस होगा फिक्स्ड, उसको अपन कहते हैं रेजिस्टिविटी। सर इसकी यूनिट याद रखना, यूनिट बहुत जरूरी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है यूनिट। बिल्कुल यूनिट नहीं भूलना है, अगर यूनिट भूल गए तो फिर आपको दिक्कत देखने को मिल सकती है। जल्दी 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 फटाफट नोट डाउन करेंगे। हो गया पक्का? रेजिस्टिविटी तक कोई दिक्कत तो नहीं? चलो ये देखिए ओम्स लॉ आप सब जानते हो क्या होता है। The electric current I flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference across it. ये अपन को ही पता है। V equals to I R, ये प्रोपोर्शनलिटी का साइन एकदम, ये रेजिस्टेंस के लिए पूरा एकदम स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनता है। फॉर्मूला क्या होता है? V equals to I R.
अब आर क्या होता है? रेजिस्टेंस, जो क्या होता है? करंट की बाधा, करंट को रोकने का ऑब्स्टिकल होता है जो। R is the resistance and it is measured of the hindrance in the flow of electric current. Electric current को रोकने वाला हिंड्रेंस, उसको अपन रेजिस्टेंस कहते हैं। क्या कहते हैं उसको अपन? रेजिस्टेंस कहते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे इसका, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन, ले लिया, डन। चलो ये देखिए सर, अब ये देखिए, फिर मैंने यही बोला, अब रेजिस्टेंस जो होता है वो अपन ने क्या देखा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके? लेंथ के। अभी मैंने बोला था, मतलब लेंथ जितनी ज्यादा होगी रेजिस्टेंस उतना ज्यादा होगा, और मोटाई जितनी ज्यादा होगी उतना कम रेजिस्टेंस होगा। मतलब रेजिस्टेंस जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ और inversely proportional to area. Area ये होता है आपका। Resistance is directly proportional to the length of the conductor L and inversely proportional to the area of cross section. तो ये बन के आता है। और जब प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटता है तो एक कांस्टेंट होता है ये, जिसको अपन कहते हैं रेजिस्टिविटी। क्या कहते हैं सर जी? रेजिस्टिविटी। क्या कहते हैं सर जी? रेजिस्टिविटी। कोई तकलीफ? क्या कहा जाता है? रेजिस्टिविटी। बिल्कुल शानदार तरीके से आपको पता होना चाहिए। क्या कहते हैं अपन इसको? रेजिस्टिविटी। जल्दी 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 जल्दी, तेजी में, तेजी में हो गया, डन। चल ये देखिए, इसी को या तो रेजिस्टिविटी कहेंगे या तो फिर अपन क्या कहेंगे सर जी? स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। रेजिस्टिविटी या फिर specific resistance. R equals to rho L by A. क्या कहेंगे? R equals to rho L by A. अब भैया कुछ लोग कहते हैं हमें एक काम करो भैया, इसको डिफाइन करना है। किसको डिफाइन करना है? रेजिस्टिविटी को। तो इनने कहा भैया आप लेंथ को वन मीटर रख दो और एरिया को वन मीटर स्क्वायर रख दो, ठीक है, वन मीटर स्क्वायर रख दो, तो फिर आर किसके बराबर हो जाएगा? रो हो जाएगा आपके किसके बराबर? आर के बराबर। तो मैंने यही तो कहा, resistivity is defined as the resistance of the conductor of one centimetre square area और वन मीटर लेंथ। बस देखिए, resistivity is nothing but resistance, वो रेजिस्टेंस ही है, बस फिक्स कर दिया कितने के लिए? वन मीटर स्क्वायर और वन मीटर के लिए, ठीक है। Of a conductor of one centimetre length and having the area of cross section of one centimetre square, ठीक है, या तो वन मीटर ले लो या तो वन सेंटीमीटर ले लो, उसी को अपन क्या कहेंगे? रेजिस्टिविटी। इतना मैंने आपको अभी पीछे बताया था और इतना ही इधर है। बिल्कुल जल्दी बिंदास तरीके से नोट डाउन करेंगे, फटाफट बिंदास तरीके से नोट डाउन करेंगे। चलिए कर लिया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, इतना I think clear होगा। तो देखिए अपन ने आज क्या क्या देख लिया सर। सबसे पहली बात तो अपन ने ये देख लिया कि कौन कौन कंडक्शन कर पाता है, जिसमें अपन ने देखा कि सिर्फ कंडक्टर्स करते हैं, करते तो सेमीकंडक्टर्स भी है लेकिन वो हमारे काम के नहीं है। फिर कंडक्टर्स में भी दो भैया के नाम लिए, एक थे अपने मेटल्स और एक थे अपने इलेक्ट्रोलाइट। बिल्कुल सही बोला है क्या नहीं? बिल्कुल सही बोला है सर। एक नंबर बात करी गई है कि पहले भैया का नाम था मेटल्स और दूसरे भैया का नाम था इलेक्ट्रोलाइट। इन दो की बातें अपन ने करी है, बढ़िया तरीके से करी है, कोई दिक्कत की बात हमें देखने को नहीं मिली है। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि ये तो अपने Ohm's law and all that सारी कंडीशन मानते हैं, लेकिन ये भी मानते हैं। तो फिर मैंने आपको बताया ओम्स लॉ क्या होता है, जो कि आप लोग मुझसे अच्छे से जानते हो शायद कि नहीं। फिर ओम्स लॉ के बाद अपन ने बात करी कंडक्टिविटी पे, सॉरी अपन ने बात करी रेजिस्टेंस पे। फिर रेजिस्टेंस का देखा कि किस किस पे डिपेंड करता है, एक लेंथ पे और एक एरिया पे, बिंदास तरीके से। उसके बाद अगर अपन ने देखा तो फिर बात करिए अपन ने रेजिस्टिविटी पे, जिसको रो कहते हैं। क्या कहते हैं जिसको? रो। और जो होती है resistance equals to rho L by A. इतनी बातें मैंने आपके सामने करी हुई है, ठीक है। तो रेजिस्टिविटी भी वगैरह इसमें अपन को देखना पड़ेगा, और जो कि अपन ने देख लिया है, कोई दिक्कत तो नहीं, डन। चलो एक क्वेश्चन देख लें क्या कोई? ओ एक क्वेश्चन बिल्कुल देख लेते हैं अपन, आ जाओ। शानदार एक क्वेश्चन है, मजेदार एक क्वेश्चन है, आ जाइए। If a current of 0.5 ampere flows through a metallic wire for 2 hours, 2 our तक फ्लो कराएं, then how many electrons would flow through the wire? तो कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो करके जाएंगे किसमें से? वायर में से। मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पहले तो गिवन लिख लो क्या क्या दिया हुआ है। सॉल्यूशन हमेशा कहता हूं गिवन उठाओ, गिवन उठाओगे काम आएगा बहुत शानदार। देखिए करंट कितना है, 0.5 एम्पियर, 0.5 एम्पियर बिल्कुल। Flows through a metallic wire of 2 hours, metallic wire of 2 hours, ठीक है, ये होगा भैया सेकंड्स के लिए, बिल्कुल। उस हिसाब से क्या हो जाएगा, 3600 इंटू टू, तो टू सिक्स ट्वेल्व, वन ऊपर सेवन टू डबल जीरो सेकेंड्स, ये होगा, ये होगा।
ये होगा बिंदास, कोई दिक्कत की बात नहीं। हमने कहा ठीक है सर, तो पहले मैं चाहता हूं चार्ज निकाल लो, मतलब क्यू क्या होता है, आई इंटू टी, यही होता है ना। कितना है, point five into seven two double zero, तो ये I think three six double zero आएगा कूलम। तो ये देखिए ये मिल गया छत्तीस सौ कूलम आ गया है। कितना आ गया है, छत्तीस सौ कूलम आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है यहां पे, बिंदास छत्तीस सौ कूलम आ गया, कोई प्रॉब्लम की बात अपन को यहां पर देखने को नहीं मिल रही है। अब आगे, अब आगे छत्तीस सौ कूलम आ गया है अपन को यहां पे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिंदास, ठीक है। हमने कहा डन, हमने कहा कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आगे देखो हमने क्या पढ़ा है, हमने ये देखा कि सर nine six five double zero coulomb किसका चार्ज होता है, एक मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन का, और एक मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन का मतलब six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इलेक्ट्रॉन्स का, यही चार्ज होता है क्या नहीं होता? बिल्कुल यही होता। तो मैंने कहा एक कूलम का कितना होगा, एक कूलम का हो जाएगा six point zero two two into ten की power twenty three upon nine six five double zero coulomb. यही होगा क्या नहीं होगा? बिल्कुल इतने इलेक्ट्रॉन्स होंगे क्या नहीं होंगे? जी सर, सर सही जा रहे हो। मैंने कहा अच्छा थैंक यू थैंक यू, सही जा रहे हैं तो फिर बहुत बढ़िया। अब आगे बताओ, ये वन कूलम का है, आपको कितने का निकालना है, छत्तीस सौ कूलम का, तो आपको निकालना है three six double zero coulomb का कितना होगा। तो मैंने कहा six point zero two two into ten की power twenty three divided by nine six five double zero into कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ। ये आएगा, ये आएगा सर, सर ये आएगा। मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा इसको सॉल्व करते हैं, आ जाओ इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये ये गया, ठीक है। और कुछ, और कुछ देखो जरा सर, आपको बस इतना सॉल्व करना है, ये सॉल्व करना है आपको, ये आपको बता देगा, ये फाइनल आंसर होगा, ये फाइनल आंसर होगा आपका ए वन। इसके अलावा कोई आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलने वाली है, ये फाइनल आंसर होगा, कोई प्रॉब्लम की बात यहां पर नहीं है, ठीक है। डन, कोई दिक्कत तो नहीं, पक्का डन। इसका आंसर मुझे चाहिए कमेंट सेक्शन में, बिल्कुल। कहां पर चाहिए सर? कमेंट सेक्शन में, पहले ही बोल दे रहा हूं, भाई चाहिए मतलब चाहिए, किसी भी हाल में कुछ भी हो जाए, चाहिए मतलब चाहिए। फटाफट नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी। बढ़िया क्वेश्चन था, एक तरफा क्वेश्चन था, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं थी इस क्वेश्चन के अंदर। जल्दी नोट डाउन कर लीजिए, जल्दी जल्दी जल्दी। हो जाए तो बताइएगा, हो जाए तो बताइएगा, जल्दी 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 फटाफट। हो गया, डन, पक्का? चलिए एक काम करते हैं, चेक भी कर लेंगे इसको साथ में। लेंस के लिए पहले इस साइड वाला हटा दो, इस साइड वाला कोई दिक्कत की बात नहीं है। ना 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 ना, ये देखो, ये देखो, बिल्कुल सेम चीज जो अपन ने करी है वही इनने भी करी है। अरे तो इनने क्या करा है भाई, मैं ही तो जानता हूं, मैं ही तो देता हूं इनको। ऐसे ऐसे करने का, ऐसे ऐसे करने का, देखो बिल्कुल सेम होगा। 6.022 इंटू टेन की पावर 23 ऊपर लिखा है, इंटू 3600 और अपॉन 96500। तो आपका आंसर ये है। देखता हूं कितने लोगों ने आंसर लिखा है, लेकिन बेटा यहां से टीप के मत लिख देना रे, सॉल्व करना रे बाबा, सॉल्व करना, सॉल्व नहीं करेगा दिक्कत हो जाएगा, इसीलिए सॉल्व करना आना चाहिए बिल्कुल। तो सर यहां पर conductance होता है अपना समाप्त। तो भैया किस किस को conductance चमका जल्दी बताओ, किस किस को यहां तक conductance चमका, फटाफट जल्दी जल्दी बोलेंगे भैया, किस किस को conductance क्लियर हो गया, फटाफट जल्दी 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 जल्दी, किस किस को conductance क्लियर हो गया, किस किस को conductance चमक गया, जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी जल्दी। मजा तभी आएगा भैया, तभी तभी तभी, शानदार तरीके से हो गया डन, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है सबको? डन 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 डन, पक्का? चलिए तो ये क्वेश्चन आपको होना चाहिए था, इजी क्वेश्चन था। अभी इसमें नहीं, जब मैं कंडक्टिविटी और conductance पढ़ाऊंगा ना एक्चुअल में अगली क्लास में, तब इसके साथ के क्वेश्चंस आएंगे और बढ़िया क्वेश्चंस आएंगे, बोले तो एकदम कतई जहर, एकदम तूफान मचाने वाले। सर बस इतना ही, समाप्ति, समाप्त हो गया बिल्कुल। मैंने कहा ठीक है सर, तो बढ़िया लगा क्या नहीं लगा? तो जल्दी एक बार भैया कमेंट सेक्शन में पहले चमका लिख दो जल्दी, क्लियर हुआ, जल्दी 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 एक बार थम्स अप कर दो, फिर अपन आगे बात करते हैं फटाफट, नहीं तो बात नहीं हो पाएगी आज अपनी, बिल्कुल बात नहीं हो पाएगी, जल्दी जल्दी, ठीक है डन, कोई दिक्कत तो नहीं। तो ये वाला टॉपिक होता है यहां पे समाप्त, शानदार तरीके से और मजेदार तरीके से बिल्कुल। बाकी आपको पता ही है Magnet Brains के दो चैनल हैं, Magnet Brains इंग्लिश मीडियम, साथ ही साथ Magnet Brains Hindi medium. Magnet Brains English medium CBSE board, Delhi board दोनों को कवर अप करके चलता है। और मैंने आपको बताया भी है रेगुलरली आपके सामने इलेवन ट्वेल्थ के रिकॉर्डेड लेक्चर्स आते रहते हैं, आते रहते क्या रोज ही आते हैं, साथ ही साथ लाइव लेक्चर्स और एमआईक्यूज, एमसीक्यूज, रेगुलरली पीवाईक्यूज और डेली प्रैक्टिस पेपर, सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाता है एकदम शानदार तरीके से।
कैसे सर? एकदम शानदार तरीके से, ये देखिए। और साथ ही साथ Magnet Brains हिंदी मीडियम है जो आपको CBSE वो भी प्रोवाइड करता है। अगर कोई आपका दोस्त है तो बोलना चल साथ में पढ़ेंगे बिंदास तरीके से, तो वो प्रोवाइड करता है। Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड को कवर करने का पूरा काम रखता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश ये सब भी कवर करवाया जाता है एकदम शानदार तरीके से और मजेदार तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। साथ ही साथ E-Notes, ई बुक्स इसको भी प्रोवाइड किया जाता है आपको एकदम झकास तरीके से, एकदम बढ़िया तरीके से। साथ ही साथ 100% फ्री, कुछ भी चार्जेबल यहां पर नहीं। अगर आप चाहें तो Magnet Brains के सारे लेक्चर्स को वाईटी पे देख रहे हैं, अगर आप चाहें तो उनको उनकी वेबसाइट Magnet Brains की वेबसाइट पे भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। एड फ्री है, साथ ही साथ बढ़िया प्लेलिस्ट के फॉर्म में मिल जाएगा बढ़िया शानदार तरीके से। डन ना, कोई दिक्कत तो नहीं। लेकिन अगर वाईटी पे मजा आ रहा है तो वहां ही देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। सेशन तगड़ा लगा हो तो लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, और अगर कोई नया आया है तो सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल नहीं भूलना है, ठीक है। तो आज एक जबरदस्त लेक्चर यहीं पर समाप्त होता है, कल मिलेंगे एक और धुआंधार लेक्चर के साथ, सेम टाइम सेम जगह। तो कल मिलते हैं बिंदास तरीके से, बढ़िया आइएगा, टाइम सबको पता ही है, बिल्कुल कोई मिस नहीं करेगा, तो ऑन टाइम रहिएगा। फिर देखेंगे मजेदार लेक्चर को और आगे बढ़ाएंगे इसको, ठीक है। ओके बाय बाय, तब तक के लिए टेक केयर।